हाँ भाई, क्या हाल है भैया? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और कोरोना की थर्ड वेव एंजॉय ही कर लें। अब ये तो वेव तो आती रहती है, वेव आती है तो बंदा सर्फिंग करता है, एंजॉय करता है, तो अब आप भी एंजॉय करें, शादियां करें, डांस। अबे जिसकी इंस्टा स्टोरी खोल, पैरों में बंधन है, यही हो रहा है भाई, सब दरवाजे कर लो बंद, मुंह नहीं बंद कर रहे, कोविड खा रहे हैं कोरमे के साथ शफकत भाई, कोई टेंशन नहीं इनको, सब डांस कर रहे हैं। और अभी एक और तस्वीर देखी, अबे मुंह दिखाई पे टीटी दे दी दुल्हन को। अबे क्या दहशतगर्द लोग हैं भाई, ये पाकिस्तानी चाहते हैं कोई ओछी सी ओछी हरकत करे ताकि बस मीम मटीरियल बन जाए, वायरल हो जाए। पता नहीं क्या पबजी पे बच्चे होंगे इनके, क्या दहशतगर्द लोग हैं। और साथ ही साथ धड़ाधड़ travelling, but then again can't complain यार, लोगों को भी नहीं बोल सकते इन द सेंस के यार लोग भी पक गए, साल हो गया घर पे बैठे हुए, पूरी दुनिया में ने सलाम अलैकुम कह दिया, वीज़े बंद कर दिए, रह दे के टर्की खुल गया है। टर्की को अबे मरी बना दिया, रेवड़ भर भर के, सुजुकियाँ भर भर के जा रहे हैं। और एयरपोर्ट पे जाओ तो जी पीली टेप है, उससे पीछे पैर रखें, इतना हाथ रखें। जहाज में साजिद माजिद दोनों एक दूसरे के ऊपर, अबे भाई दबा के, उनको भी कमाना है ना यार, वो भी तंग आ गए कोविड से। सो देखिए जनरली तो मैं वैसे ही लोगों को इंडोर्स करता हूँ कि जी ट्रैवलिंग करें, ज़रा दुनिया देखें, अल्लाह की शान देखें, दूसरे लोगों से मिलें, दूसरे मुल्कों में जाएं। हम यहाँ बैठ के अर्तुगरुल तो बजा रहे हैं तेईस मार्च पे इस्लामाबाद परेड में, ज़रा वहाँ जाके देखें, आपका दिमाग खुलेगा कि जैसा आप सोच रहे थे कि जी यहाँ खलीफा वक्त घोड़े पे आएंगे, बोलेंगे नाई कभी ले जाऊँ या काई कभी ले जाऊँ, तो वहाँ तो खलीफा वक्त ट्रेन से उतर रहे, कह रहे जी वाइट वाइन लूँ या रेड वाइन। बड़ा दिमाग खुलता है, पता चलता है अच्छा इतने मॉडर्न हो चल रही है लोग, स्कर्ट में घूम रही हैं औरतें, सिगरेट पी रही हैं, अजान हो रही है दुपट्टा भी नहीं ओढ़ रही, अच्छा ये चल रहा है, बड़ा दिमाग खुलता है। जाके ज़रा देखें कि कोई हलीमा सुल्तान हुर्रम सुल्तान घोड़े पे नहीं घूम रही वहाँ पे, भाई बड़ी तरक्की हो गई है। सो बिल्कुल जाएँ, ट्रैवल करें। लेकिन अमूमन क्या होता है, आप जितने भी ट्रैवल रिलेटेड वीडियोस देखते हैं वहाँ पे आपको यही बताया जाता है कि जी इन मस्जिदों में जाएं, ये म्यूज़ियम देखें, फलाना बाज़ार, ये शॉपिंग करें वगैरह वगैरह। मगर वहाँ पे बहुत स्कैम्स भी हो जाते हैं। बट अगेन मैं कोई टर्की को सिंगल आउट नहीं कर रहा, हर जगह हर मुल्क में जहाँ पे बहुत ज़्यादा वो आते हैं ना, इन्फ्लक्स आता है टूरिस्ट का, तो ये दो नंबर लोग भी ज़्यादा एक्टिव होते हैं। वो कहते हैं भाई लोग आ रहे हैं, डॉलर आ रहे हैं, तो ज़रा जेब वेब काट लें। ये हर जगह होता है, तो मैं कोई सिंगल आउट नहीं कर रहा। चूँकि हमारे लोग भर भर के वहाँ जा रहे हैं तो ज़रा ये वाली गाइडेंस भी दे दूं कि वहाँ पे क्या क्या स्कैम हो जाते हैं। अगेन हर जगह होते हैं। अबे मैं स्पेन गया, अल्लाह अल्लाह करके यूरोप का वीज़ा लिया, भाई जाके स्पेन में जाके ज़रा यूँ बैठेंगे, यूँ बैठा हुआ चर्च देख रहा था, यहाँ से चर्सी जो है मेरा फ़ोन ले गया। अबे फ़ोन चोरी हो गया बगैर फ़ोन के, बताओ मुझ जैसा आदमी रह सकता है बगैर फ़ोन के? तो ये भी हो जाता है। तो कुछ स्कैम्स हैं, बड़े कॉमन हैं, ये कुछ छः सात मुझे भी टॉप ऑफ द हेड मुझे याद आ रहा है, मैं कोई तीन बार गया हूँ इस्तांबुल। और आप लोग आए तो ज़रा ऐड करिएगा कमेंट में। अच्छा जी, पहला क्या होता है, जैसे ही आप एयरपोर्ट से निकले ना, कोशिश करें, एक तो पाकिस्तानी लाख लाख रुपए के टिकट लेते हैं, तीस लीरा की डेटा सिम नहीं लेते। भाई डेटा सिम लो, गूगल पे चलो, गूगल बादशाह है, वो समझाएगा कहाँ जाना है कहाँ नहीं। आप बगैर सिम के बैठ जाओगे ना टैक्सी में कि मुझे होटल छोड़ा, होटल सामने होगा, छः चक्कर लगा लेगा, उसको पता है आप नए हो, आप पहली बार, वो आपसे वैसे ही पूछ लेगा, ठीक है, टूटी फूटी अंग्रेजी बोलेगा, आपकी बात ही नहीं समझेगा, घुमाता रहेगा। तो जैसी टैक्सी में बैठेंगे और गूगल मैप की आवाज़ उसके कानों में जाएगी ना, तो समझ जाएगा कि यार ये लोग होशियार हैं, ये मैप पे चल रहे हैं, तो मैं गाड़ी टेढ़ी मेढ़ी नहीं। दूसरा, मीटर पे अक्सर वो उंगली कर देते हैं, पैसे डबल कर देते हैं, बड़े चक्कर करते हैं, तो उसकी उंगलियों पे भी आपने आ, फोकस रखना है। तीसरा फिर क्या, जैसे ही वो आपको होटल उतारेगा या उसके बाद भी जब भी टैक्सी ले, अब चूंकि कोविड है बराबर में तो बैठेंगे नहीं, पीछे बैठेंगे साहब, तो जब आप देंगे वो बोलेगा जी साठ लीरा हो गया बिल, आपने यूँ सौ का नोट दिया उसको, वो सौ का नोट यूँ आपसे लेके यूँ मोड़ के यहाँ फेंकेगा, यहाँ से पचास देगा, बोलेगा जी बाकी के। आप बोलोगे अभी तो सौ, आपके अंदर से स्कूबी डू की आवाज़ आएगी, अभी तो मैंने सौ का नोट दिया है, वो टूटी फूटी इंग्लिश के नहीं जी आपने पचास का दिया है। अच्छा, वो गाड़ी भी ऐसी जगह खड़ी करेगा जहाँ पे ट्रैफिक उसकी वजह से जाम हो रहा होगा, पुलिस वाला वहाँ से शोर कर रहा होगा, आपको और टेंशन हो जाएगी यार बाहर मुल्क में कोई पकड़े वकड़े ना जाए, कोई थाने वाने का चक्कर ना लग जाए, तो आप भी फिर जल्दबाजी में अच्छा यार शायद मैंने शायद मैंने गुमान में जो है ना दे दी हूँ पचास, तो ये लो और, तो ये बड़ा स्कैम होता है, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है जी, आप जाएंगे जाहिर है तकसीम स्क्वायर, क्योंकि वहाँ तो भाई जब ज़रब होगा तो तकसीम तो होगा ना, तो ज़रब तो कर लेते हैं रोज़ शाम में, तो तकसीम स्क्वायर जाते हैं। अब वहाँ पे कबूतर ही कबूतर, अच्छा वहाँ का कबूतर है भाई फुल भरमबाज, यूँ चौड़ा होके घूमता है, हमारी तरह थोड़ी नीले नैनों वाला लकी कबूतर हाथ ही नहीं आता वहाँ भाई, उनको पता है हमारे राइट्स हैं, कुछ नहीं उखाड़ सकते आप उनका, वो यूँ करके ब्रो कुछ बाजरा है क्या, ऐसा करके पूछ के जाते हैं। तो अब वहाँ पे काफ़ी सारे जो है ना कि लोग होंगे, उनके हाथ में होगा बाजरा, वो आपको बोलेंगे कि ये ले आप खिला दें, तो आप बोलोगे कितना अच्छा आदमी है, देखें हम हमसे सवाब का काम करवा रहे हैं, हम बाजरा खिलाएंगे हमें सवाब मिलेगा, वो सवाब देगा आपको। आप बाजरा खिलाओगे तो कबूतर आके आपके पास बैठे, कबूतर डरते ही नहीं है भाई, वो उनके पास राइट्स हैं, चौड़े हैं, वो वो we go में घूमते हैं वहाँ कबूतर, समझ रहे हैं ना, वो वाले हैं उनका हिसाब किताब, हाथ ही नहीं लगा सकते। कबूतर बैठेगा, डेफिनेटली आपके हस्बैंड या आपकी वाइफ आपकी तस्वीरें खींचेंगी, वो बोलेगा एक काम करें मुझे फ़ोन दे मैं खींचता हूँ अच्छी वाली, वो यूँ करेगा यूँ करेगा यूँ करेगा, फिर बोलेगा लाएं जी ज़रा पचास लीरा दे दें, आप बोलोगे ये क्या हो गया, ये सीन है। ज़रा सा आपने उससे लड़ाई झगड़ा या मुंह मारी की, उसके जो चार कारिंदे और दूसरों को बाजरा खिला रहे थे वो सारा बाजरा लेके आपके पास आ जाएंगे, बोलेंगे क्या माजरा भाई, what is this बाजरा, ये है। तो ज़रा इनसे दूर रहिएगा, जो कुछ भी ऑफर करे प्लीज़ नहीं चाहिए। आप ये समझें आप एक पान है, आप पे कत्था लगा हुआ है, ब्राउन तो हैं हम, ब्राउन मुंडे, ये सब चूने हैं और ये चूना लगाना चाह रहे हैं, आपने नहीं लगाने देना। उसी इस्तकलाल स्ट्रीट पे, तकसीम स्क्वायर पे, फिर शाम के टाइम ख़ास तौर पे परफ्यूम वाले आएंगे जी, उनके पास होगा, वो आगे पीछे देखेगा, बोलेगा मेरे पास कुछ परफ्यूम्स आए, ये शिप डॉक पे उतरी थी, ओरिजिनल था, ये कहानी अब सुनाएगा, ये ओरिजिनल शनेल है, ये ओरिजिनल क्लोई है, ये इव सें लॉरेंट है, फलाना फलाना। आप सुनेंगे बोलेंगे यार लग भी ओरिजिनल रहा है, और वो आपको ऐसे टेढ़े मेढ़े पैसे बताएगा, आप बोलोगे यार तो बड़ी अच्छी डील मिल रही है, मॉल में तो इतने का है, आप ले लोगे। वो होता है दो नंबर।
वो आपने नहीं लेना, ठीक है। इसके अलावा अच्छा, दिन के टाइम भी अक्सर होता है कि आप चल रहे होंगे ना बेगम के साथ, नहीं डोलमा बाची पैलेस जा रहे हैं हम, थोड़ा सड़कों, अच्छा वहाँ की सड़कें ऊपर नीचे वाली होती हैं, थोड़ा हाथ पकड़ के चलना पड़ता है, मूड वैसे ही बन जाता है, समझ रहे हैं ना आप। तो आपके आगे से कोई बच्चा गुजरेगा, कॉबलर, मोबाइल कॉबलर यानी मोबाइल मोची, उसके पास अपना बैग होगा, वो जानबूझ के अपना एक ब्रश गिरा देगा और वो सीधा जाता रहेगा। आप बोलोगे अरे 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 भैया आपका ब्रश गिर गया, वो बोलेगा ओ my God आपने मेरी ज़िंदगी बचा ली थी, तो सारी ज़िंदगी इस ब्रश में थी, आपने मेरे लिए इतना अच्छा काम किया, लाए मैं आपके जूते पॉलिश कर दूं। अगेन पॉलिश नहीं कर रहा, चूना लगा रहा है वो, उसके एवज फिर पैसे मांगेगा, नहीं दोगे तो उसके कारिंदे आगे पीछे खड़े होंगे, वो आके घेरेंगे, नहीं देना आपने, बोलो भाई नहीं कराना पॉलिश, तू अपना ब्रश ले निकल यहाँ से, ठीक है। इसके अलावा जब भी मनी चेंजर पे जाएं, आगे पीछे चार मनी चेंजर जो है ना वो देख लें रेट आगे पीछे का, और नोट हमेशा देखें कि भाई असली है कि नहीं है, फीलिंग से पता चल जाता है, ठीक है। सारे नोट पहले दिन नहीं चेंज कराने और सारे नोट लेके नहीं घूमने, सौ सौ डॉलर चेंज कराएं, उतने की शॉपिंग करें, घूमे फिरें, वापस आए अगले दिन और सौ डॉलर करा दें। और होटल में सेफ में पैसे रखें, उसी में पासपोर्ट रखें, पासपोर्ट मत घुमा देना, जेबें बड़ी कटती हैं, अभी इस पर आता हूँ मैं। अच्छा, मेट्रो में घूमेंगे, फनिकुलर ट्राम जिसको बोलते हैं उसमें घूमेंगे, कार्ड एक ही चलता है, कार्ड आपको मिलता है पाँच दस लीरा का, उस पर टॉपअप कराना पड़ता है, मशीन में लगाना पड़ता है। अब मशीन में आ रही होती है अलग अलग लैंग्वेज, टर्किश आ रही है, ये आ रही है, फिर आपको वहाँ कोई हेल्पर तो होता नहीं, पाकिस्तान थोड़े भाई दो टिकट देना लांडी के, ऐसा नहीं है भाई, सब ऑटोमेटेड है, खुद करो, नौकर वॉकर नहीं है कोई आपका। अब आपकी जब बारी आएगी वहाँ पे, पीछे इतने सारे अंग्रेज़ खड़े होंगे, तो पहले ही प्रेशर आता है यार हमारी वजह से अंग्रेज़ों का टाइम ज़ाया हो रहा है, वो तो बड़े टाइम के पाबंद है, हम लोग तो फारिग लोग हैं। लेकिन अब आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि यार मैं कौन सा बटन प्रेस करूँ, कितने पैसे डालूँ, कितना टॉपअप आएगा। एकदम कोई आ जाएगा टर्किश बोलता हुआ कि लाए मैं कर देता हूँ, वो आपके सामने ठट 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 करेगा, आपको समझ ही नहीं आएगा हुआ क्या है, ठीक है। वो अच्छा उसी का ही बंदा वहाँ पे कुछ बोलेगा ज़ोर से, आपकी और नज़र वहाँ जाएगी, वो दस, वो बीस की जगह दस डाल देगा, आपने बीस का नोट डाला, उसने दस कर दिया, बोला जी हो गया आपका टॉपअप, आप निकलेंगे वो अपना कार्ड रखेगा, दस का वहाँ डाला, निकल गया। ऐसा ही है भाई, बिल्कुल ऐसा ही होता है। तो ये अच्छा, फिर आप जब पैसे लेके ट्राम में, सॉरी ट्राम में जब चढ़ेंगे, अगेन अब तो कोविड है, पता नहीं कितना डिस्टेंस है, लेकिन जब लबो लब भरे होते थे, साजिद माजिद साथ होते थे, तो फिर क्या होता है, जेबें बड़ी कटती हैं, तो सारे पैसे वॉलेट में नहीं रखने, फैला के रखने। कोशिश करें वो फैनी पैक ले लें आगे वाला, लेकिन उसकी भी कोई बईद नहीं, आगे से भी काट लेते हैं, काटने वाले भाई जैसे वो काट लेते हैं भाई, सबका कटेगा, समझ रहे हैं ना, वहाँ कट जाता है। अब आखिरी और सबसे बड़ा स्कैम जिसमें लाखों लाखों रुपए निकल जाते हैं, गारंटी मतलब गारंटी क्या, हकीकत बता रहा हूँ, वो होता ये है कि इस्तकलाल स्ट्रीट पे गरूब आफताब के बाद जब मौसम बड़ा सेस्की हो जाता है और आपका मूड भी थोड़ा कि यार कुछ करना है इंजॉयमेंट के लिए है कि सारे दिन मैं मस्जिदों के मीनार ही देखता रहूँ, थोड़ा दूसरा एंजॉय, मतलब समझ रहे हैं ना आप। अब हमारे ये कान तरसे हुए कान है, सारी ज़िंदगी इसने घूंघट की आड़ से दिलबर का और जीता था जिसके लिए सुना है, तो जैसे ही डिस्को की आवाज़ आती है, डिचक डिचक पॉल हार्डवेल कहीं कुत्ते की तरह खड़े होते, कान कान जो है ना वो यार वो वो फारूक साहब थे ना, क्या नाम है मरहूम, इंडिया के ड्रामों में आते थे, जो जो यूं करके सुनते थे, क्या ड्रामा आता था यार बड़ा मशहूर, यार याद आए तो कमेंट में लिख के बताना। वो इस तरह कान खड़े होते हैं, क्लब की आवाज़ कहाँ से आई भाई, लड़कियाँ किधर हैं। आगे जाएंगे डिचुक डिचुक आवाज़ आ रही होगी, बाहर लौंडे खड़े होंगे, फुल काली टी शर्ट टाइट करके यूं करके बोलेंगे brother come in come in, Pakistani brother, oh brother brother करके, जिस तरह हमने उनके ब्रदर को चूना लगाया ना यहाँ बुला के, खलीफा वक्त आए आप यहाँ के चार्ज संभाले, सत्रह करोड़ का चूना लगा दिया, वो भी बैठे हैं हमें लगाने के लिए। आप जाओगे वो बोलेगा अरे भाई कोई पैसे नहीं है, आके देख तो लें। अंदर उन्होंने पर्दे की ऐसी सेटिंग की हुई है कि थोड़ी सी खाल दिख रही होती है, टांगे वांगे रान देख के तो हम समझ रहे हैं ना, फिर पिघल ही जाए ये क्या चल रहा है, ठीक है। तो आप जब जाते हो कहते हैं भाई आके देख लें, कोई पैसे नहीं है, कुछ नहीं, टूर कर लेना भाई, जैसे बोरी बाजार में होता है ना, बाजी लेना ले देख तो लें, ये वही है। आप जैसे ही अंदर जाते हो तो दो हाथ दो शीज़ों के इधर से दो इधर से, यूं जब आते हैं ना आपके ऊपर, तो आप बिल्कुल जो है पिघल के गटर में चले जाते हैं, सही है ना। तो इस तरह फिर आप बोलते हैं ये मेरे साथ हो क्या रहा? कहते हैं जी बैठे हैं आप आराम से। फिर जो पर्दे हटते हैं वो स्टेज पे अलग हिसाब किताब चल रहा होता है, ठीक है। फिर इतनी बड़ी ट्रे आ जाती है, उस ट्रे में जी shawarma, doner kebab, cold drink, hard drink, hot drink, hard drink सब होता है, अंगूर, अंगूर की बेटी, सेब, केला, अमरूद, अबे पूरा एम्प्रेस मार्केट उस ट्रे में होती है। अब आपको खुद सोचना चाहिए यार मैं लंगूर, मेरी इतनी औकात कि इतनी खूबसूरत लड़कियां मुझे अंगूर खिलाएंगी हैं, अबे तू कौन सा कुतुबुद्दीन ऐबक की औलाद है भाई, सोचो। लेकिन नहीं, पिघल जाते हैं लौंडे। अब वो कहते हैं कि यार नसीम भाई अब इंजॉयमेंट ही करने आए थे ना, अब सारे सारा दिन हम कबूतर को बाजरा खिलाने इतनी दूर थोड़ी है, बाजरा ही खिलाना था तो सिटी कोर्ट पे खिला देते ना उसके, ये कौन सा है सिंध असेंबली के बाहर, वहाँ खिला देते बाजरा। तो हम तो बाजरा दाना डालने आए हैं, हम तो बाजरा तो वहाँ, हम तो दाना डालने आए, तो यही तो दाने थे, यही तो इंजॉयमेंट थी। नसीम भाई बैठ जाते हैं थोड़ा, चले जी अच्छा इंजॉयमेंट चल रही है, वो इंजॉयमेंट चलती रहती है, आप पीते रहते हैं, खाते रहते हैं वगैरह वगैरह। थोड़ी देर वो बैठती हैं आपके साथ, आगे पीछे हो जाती है। फिर आ जाता है जी इतना बड़ा बिल, वो जो आप कहते हो ना बेगम तुम्हारी जबान बड़ी लंबी है, उतना ही लंबा इतना बिल आ जाता है, और उस पर लिखा होता है पंद्रह सौ यूरो। अबे यूरो, लीरा नहीं कह रहा, यूरो, यूरोप वाला, पंद्रह सौ, अठारह सौ, दो हजार। कहते हैं जी ये बिल बन गया आपका। आप बोलते हो अबे भाई क्या साढ़े तीन लाख रुपए का क्या कर लिया मैंने, इतने में तो मेहरान ले लेता मैं नॉर्थ कराची से, वो अंडा मोड़ की मंडी से, ये क्या आ गया। तो वो फिर आप फिर जो है ना वो दो चीज़ें जो यूं हाथ कर रही थी, वो च, वो वो हाथ नहीं फेर रही थी, वो हैंड कर रही थी आपके साथ, वो चली गई पीछे। अब आ जाता है डशकर है यूएफसी के फाइटर, जो रोगन खड़ा हुआ यूं करके, किक बॉक्सर लात मारेगा पेट पे। अब आप उनसे अनबन करो, वो आपको ज़रा धक्कम पेल करते हैं, ऊपर से आते हैं, अंग्रेजी भी नहीं आती, हीटेड कॉन्वर्जेशन होती है। अब आप बोलते हो मैं क्या करूं, मैं पुलिस के पास जा रहा हूँ, कहते हैं जाके तो पहले पैसे दे फिर जाते रहना पुलिस के पास। और जो दे के जाते भी हैं पुलिस भी कोई हेल्प नहीं करती, पुलिस कहती है नो स्पीकर इंग्लिश। अबे अजीब लोग हैं, पूरी दुनिया का टूरिस्ट बुलाते हैं, इंग्लिश नहीं बोलते, आती सबको है, ठीक है। अब आप बोलो भाई मेरे पास तो दो हज़ार यूरो है ही नहीं, वो कहता है भाई जेब खंगाल। फिर जो टॉम एंड जेरी में वो जेरी को यूं करता था ना, सारे कॉइन्स आते थे, वही हाल होता है। आपका कार्ड पूरा स्वाइप करते हैं, जितना निकला वो आपको जीरो करके भेजते हैं। उनका मुल्क है भाई, उनके बाप का क्या उखाड़ लोगे आप।
कोई चाइनीज़ या तुर्क, खैर हमारे तो कोई ना, हमें तो यहाँ भी आके, हम तो यहाँ भी पिटते हैं ना, कोई आके गाड़ी चढ़ा देता है, गोली मार देता है। एनीवे, तो वहाँ आप उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तो ये सबसे बड़ा स्कैम वहाँ हो जाता है। अगेन मैं बुराई नहीं कर रहा, इट्स अ ब्यूटीफुल कंट्री। मैं खुद तीन, अबे मेरी तो शादी वहाँ हुई थी भाई, इतना अच्छा मुल्क है, और वो मतलब वो धोखे की बात कर रहे थे तो मेरी भी शादी वही, अबे बेगम मारेगी इस बात पे, खैर। लेकिन हाँ ये हुआ था कि वो कॉग्निटिव डिसोनेंस होता है ना, मतलब एक कॉन्सेप्ट है, मतलब मैं बेगम उस वक्त तो मंगेतर थी हमारी, हम जैसी एयरपोर्ट से निकले कि जी यहाँ शादी करनी, बाहर आके देखा हुर्रम सुल्ताने घूम रही है, मैं अरे भाई जल्दी कर ली, बहुत थोड़ा पहले चक्कर लगा लेता है यहाँ पे, बट खैर है भाई, सीरत देखनी चाहिए, सूरत का तो क्या है, मतलब सूरत से तो बंदा बोर ही हो जाता है। ऐश्वर्या हमारे लिए ऐश्वर्या, अभिषेक के लिए तो शेक और फ्राइज, मतलब समझ रहे हैं ना आप, तो ये सीन है। एनीवे, तो it's a beautiful country, you should go, बिल्कुल जाएं, एंजॉय करें, खूबसूरत तारीख है, अच्छी मस्जिदें, बेहतरीन म्यूजियम्स, बहुत कुछ सीखने को है, बिल्कुल है। लेकिन अगेन ये इस तरह के हथकंडे हर जगह होते हैं। इजिप्ट के भी बड़े किस्से थे, लेकिन मैं वहाँ गया ही चौदह साल पहले था, अब इतने याद भी नहीं। हर जगह होते हैं, जिस बड़े मुल्क में भी चले जाएं जहाँ पे टूरिस्ट का आता है वहाँ पे ये हैंड हो जाता है। Other than that it's a beautiful place, beautiful country, ज़रूर जाएं, एंजॉय करें, डिस्टेंस पे रहें और ख़याल रखें, एंजॉय करें और दुआ में याद रखिएगा। और कमेंट्स में अगर मैंने कोई स्कैम मिस कर दिए हैं, जैसे कि टूर गाइड वाले, वो भी बड़े सीन होते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, प्लीज़ कमेंट में लिखें। आपके कमेंट की वजह से शायद किसी के पैसे बच जाएं, जान बच जाए, इज्जत बच जाए, वगैरह वगैरह, किसी का भला हो जाए। तो बस इतनी सी बात थी, मैंने सोचा आप लोगों से शेयर करूं। भर भर के सुजुकियाँ जा ही रही हैं, तो थोड़ा भाई एहतियाती तदाबीरें भी लेते हुए जाओ। तो बस एंजॉय करें, फिर इंशाल्लाह आपसे दोबारा बात होगी। खुदा हाफिज़।